हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पे और मैं आपकी होस्ट डॉक्टर सीमा तिवारी लगतार अपनी चैनल पे आपको प्रोबाइट करा रही हूँ ओल क्वेशन पेपर जी हां दोस्तों फिजिकल एजुकेशन सब्जेक्ट से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट ओल क्वेशन पेपर की सिरीज इन दिनों आपको हमारे चैनल पे प्रोबाइट की जा रही है तो दोस्तों यह वही क्वेशन से यह वही ओल पेपर से जिनसे प्रतियोगी परिक्चाहों में पूछ लिये जाते हैं और आपको इनकी प्राक्टिस करना बहुत जरूरी है तो अगर आप रिप्रेशन कर रहे हैं किसी भी कॉम्टेटिव एक्जैम की तो आप इन सभी वीडियो को प्लेलिस्ट में जाके पूरा-पूरा लास्ट तक लिखें और इनकी प्राक्टिस करते रहें आगामी सभी प्रतियोगी परिक्चाहों में आपको इन वीडियो से काफी हेल्प मिलने वाली है और दीखें आज के इस वीडियो में भी हमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टोल क्वेशन पेपर लेके आये हैं दोस्तों और आपको बताया है कि यह जो केशिन पेपर्स है इनमें आपको कुछ ऐसे न्यू क्वेशन भी मिलते हैं कई बार जो आपने पहले नहीं पढ़े होते हैं तो यह आपकी प्रिपरेशन के परपस से काफी इंपॉर्टेंट है यह पॉइंट तो आज के इस वीडियो में यही है कि कुछ new and different questions है series में जो कि आपको पूरा पूरा लास्ट तक देखना बहुत जरूरी है So let's start with question number one And it is asking that which of the following is not a multi-sport competition कि कौन सा बहु खेल प्रतियोगिता में शामिल नहीं है लेकिन क्या है correct answer देखिए इस question का champions trophy जो है It is not a multi-sport competition Now the next question is asking कि a mix of boxing and wrestling is known in ancient olympic as So Mukkebaji और कुष्टी के mission को प्राचीन olympic में किस नाम से जाना जाता था And correct answer तो आप सभी ने guess कर लिया है इसे pen creation के नाम से जाना जाता था Move करते हैं हम next question की और कि the idea for reviving the olympic games came from यानि कि reviving का मत्नब होता है कि olympic खेलों को पुनर जीवित करने का विचार किसके द्वारा लाया गया था And the correct answer is option number D Baron Peerdi Kubertin इन्होंने ही olympic खेलों को पुनर जीवित किया और शुरवात की modern olympic games की जिनकी शुरवात ना 1896 में Baron Peerdi Kubertin जी के दौरा ही की गई थी आप सभी को पता है और इसलिए Baron Peerdi Kubertin को जो अधनी को लंपिक खेलों के पितामां के रूप में जाना जाता है Now the next equation किसी संसा की दिवार के अंदर खेले जाने वाली पृतियोगिताओं को किस नाम से जाना जाता है And a competition plate within the walls of an institution is known as intra-muller competition इन्हें intra-muller competition के रूप में जाना जाता है Now the next equation आदर श्वाक के में 40S का क्या अर्थ है तो आप सभी को पता है दोस्तों कि ओलंपिक मोटो में 3 words को लिया गया है 3 Latin words को शामिल किया गया है Citeous, LTS and 40S और पूछा जा रहा है कि 40S शब्द का अर्थ क्या है तो मजबूत, stronger, 40S शब्द का अर्थ होता है stronger और Citeous का अर्थ होता है faster यानि की तेज और then LTS का जो अर्थ होता है वो होता है higher यानि की उच्चितर और एक और word जो इसमें इंक्लूड किया गया है वो है Communities जिसका मत्दब होता है साथ-साथ Now let's move to next equation और ये देखे एक यहां पे एक equation बीच में आ गया है जो की assertion in region से सम्मंधित है तो इसको देखे इसमें क्या कतन में कहा जा रहा है कि Archimedes का सिधान्त यह है कि एक बस तो पानी के अपनी मात्रा को विस्थापित करती है जिसका उपयोग किसी व्यक्ति के शरीर में वसा का प्रतिशत निर्दारित करने के लिए किया जाता है और दूसरा देखे क्या बुला जारा इसका region इसका कारण क्या है कि वशा द्रब्यमान और वशा रहित द्रब्यमान का है दुबला उतक जैसे हड़ी और मान स्पेशी पानी से सगन होता है और वशा उतक पानी की तुला में कम घना होता है अगर आपको question समझ में नहीं आया है तो आप English में से पढ़ सकते हैं और हम आपको बता दे की correct answer क्या है यहां पर की both A and R are true मतलब दोनों ही कतन और रीजन सही है और R जो है वो कतन की सही ब्याख्या करता है तो this is correct answer for this question अव लेट्स मूब तो next question and it is asking that the first secretary general of I.O.A यानि की I.O.A के प्रतम महा सचेव secretary general, first secretary general I.O.A यानि की Indian Olympic Association के कौन थे तो बताइए क्या है correct answer option number C, A.G. Nohran Dr. A.G. Nohran was the first secretary general of I.O.A now let's move to next question और देखिए बहुत ही अच्छा question है physical education से सम्मंदित जो भी महतुपूर्ण definitions सभी exams में आपको देखने के लिए मिलते है उन सभी को यहां पे शामिल किया गया है दोस्तों तब आपको बता दे कि इसका correct answer क्या है देखिए option number B is correct here means A third तो देखिए जो A का जो सही यहां पे है मिलान वो क्या है third से है तो देखिए पहले हम आपको बता दे कि क्या पूछा गया है इस definition में कि physical education is the sum of those experiences और जहां पे बात आती है कि उन अनुभावों का योग है शारी रेक सिक्छा जो व्यक्ति को गति के द्वारा प्राप्त होते है which come to the individual through movement तो यहां किसकी परिभाशा है आपने कैसी कर लिया है डेलवर्ट ओवर्ट्यूफर यह definition जो है यह ओवर्ट्यूफर जी के द्वारा दी गई थी now the next definition देखिए कि physical education is an integral part of the total educational process शारी रेक सिक्छा संपोर्ण साक्षिक प्रक्रिया का एक अभिन अंग है यह प्रयास का एक छेत्र जिसका उदेश शारी रेक कतिविद्यों के माद्य हम से मानव कारिप्रदर्शन में सुधार करना है इस परिडाम को साकार करने की दिष्टी से चुना गया है तो यह definition दी गई थी चार्ल्स बुचर जी के द्वारा option number first is correct here और देखिए इसमें क्या है third का जो यानि की C का जो correct answer है किसके द्वारा यह परिभाषा दी गई है तो जेम्स फेरिंग जी के द्वारा यह परिभाषा दी गई है जेम्स फेरिंग विलियम्स के द्वारा इसे परिभाषित किया गया है शारिरिक सिक्षा को इस तरह ऐसे कि शारिरिक सिक्षा मनुशी की उन दिरिक गतिविधियों का योग है जिने परिडाम की रूप में चुना और संचालेत किया जाता है अब हम बात कर लेते हैं लास्ट डेफिनीशन की जो की कह रहा है जिसमें की फिजिकल एजुकेशन इस दाट फेज ऑफ होल फील्ड ऑफ एजुकेशन दाट डील्स विद इमान स्पेशियों की गतिविधियों और उनसे संबंदित प्रक्रियाओं से जो हैं संबंदित होते हैं तो जहां पर बिग मसल्स की अक्टिविटीज की बारे में बात होती है तो जे भी नैश की द्वारा इसे परिभाशित किया जाता है आप सभी को पता है दोस्तों तो यह डेफिनिशन आपको यहां पर रिवाइज हो गई है जो की हर बार एक्जैम में पूछ ली जाती है और अब हम मुग करते हैं नेक्स क्वेशिन की ओर की अहाई स्ट्रेंथ तो मास रेशियो इस बेनीफिशियल फॉर एथलीट आफ यानि की बड़े पैमाने पर अनुप अगर हम बात करें तो किसमें इस तरह का गुण जो है पाया जाता है इस तरह का जो स्किल है वो किसके लिए जादा जरूरी होता है तो ऑप्शन नमबर डी इस करेक्टी है बारो तोलन या वेट लिफ्टिंग वाले की लाडियों में जो है शक्ती की प्रधानता की बात की जा रही है जो एक स्वेशन की और वी ओ टुमाग्स इस अ की मेजर ओफ विच ओफ फॉलोइंग फिटनेस कंपोनेंट यानि कि निम्रिक्षित में से किस फिटनेस कंपोनेंट किस फिटनेस घटक को वी ओ टुमाग्स के प्रमुख फॉर्म में जाना जाता है और बताईए वी ओ टुमाग्स की बाद जहां पर की जाती है तो करेक्ट आंसर एंडियूरेंस इस करेक्ट आंसर ओप्शिन नम्मर ए नाव नेक्स एक्षिक विवस्था का होना अनिवारे है यानि बात की जा रही है कि तो डिबलब दाविलिटीज ओफ चिल्रें विट स्पेशल नीड यानि कि सिच्छा का वहां कौन सा एस्पेक्ट है जो कि विशेश आवशकता वाले बच्चों की योगिताओं के विकास पर जोर देता है यानि कि कुछ हैसे बच्चे होते हैं जो जिन्हें स्पेशल नीडी चिल्रें की रूप में जाना जाता है जिसमें दिव्यांग बच पर जिसमें एक्सटा वाल को यानि जो बहुत वढ़िमान होते उन बच्चों को भी शामिल किया जाता है कि उनकी जो नीड से वो इस्पेशल होती है उन के लिए अलग टीचिंग आट्स की जृत होती है तो यह किसमें शामिल है तो यह कहलाता है इंक्लूजेव यानि कि सम फॉर्म को सम्मिलित, इंक्लूजव जो है, उसमें जाना जाता है, ठीक है, फॉर्म में जाना जाता है, नाँ लेट्स मूब तो नेक्स क्योशन की विच अफॉर्म में जाना जाता है, जाना जाता है, तो देखें, क्या है, ओप्षण नमर वान नेती, बस्ती, धोती, यह तीन जो हैं, यानि की ओप्षण नमर सी यहां पे सही है, A, C and D option number 3 is correct here A, C and D यहाँ पे सही answer है यानि कि सही options है सिद्धी प्रक्रिया योग त्रिदेशों के संतुलन को प्राप्त करने और बनाई रखने के लिए okay let's move to next important question of the series और बहुत ही अच्छा question है देखे screen पे और आपको सही मिलान करना है यहाँ पे that permits movement तो देखें दोस्तों जहाँ पे एक बोन को दूसरे बोन से जोडा जाता है जहाँ दो हटियां आपस में इस तरह से जुड़ती है कि movement हो सके यानि जोडों की बात की जा रही है अगर पूछा जाता कि वो tissues कौन से होते हैं यहां पे एक bone को दूसरे bone से जोड़ा जाता है तो उसका answer होता ligament लेकिन यहां पे tissues की रही बलकि उस point की बात की जा रही है कि जिस point पे दो bones आपस में जुड़ती है और movement को permit करती है यानि जिसके कारण movement हो पाता है हमारे body में उन point को क्या कहते हैं और उन points को joints के नाम से जाना दोस्तों अब बात की जा रही है a form of connective tissue that is a semi-raised yet flexible जो कि कैसा होता है semi-raised or flexible connective tissue होता है it is found in the joints and other places such as nose, throat and ears और कान के जो पिनना में यानि के जो बाहरी जो पाइट दिखता है आपको बाहर से तो वहाँ पे जो पाया जाता है नोज में यानि की cartilaginous rings जो हमारे ट्राक्या में पाई जाती है और थ्रॉट हो गया तो यह सब आप समझे गए होंगे बात की जा रही है cartilage के बारे में क्या होगा correct answer cartilage, okay और number 3 देखे a strong piece of tissue in the body connecting a muscle to a bone अब यहाँ पे बात की जा रही है तो इन्हें जाना जाता है tendon के नाम से और last question देखे इसमें कि fibrous cord that bind the bones together at joints related responses यानि कि रेशेदार हड़ियां रेशेदार हड़ियां जो हड़ियों को जोड़ने में helpful होती है तो simply पूछा जा रहा है कि the type of connective tissue which connect bone to bone तो अब यहाँ पे उस tissue की बात हो रही है जो bone को bone से connect करता है तो ligament यहाँ पे सही answer होगा option number 3 is correct here तो देखे क्या answer है यहाँ पे सही देखे दोस्तों option number B is correct here A का 4th, B का 1st, C का 2nd और D का 3rd answer यहाँ पे सही है अब हम मूब करते है next question की ओर and it is asking that the ability of an athlete to change direction rapidly without a significant loss of speed, balance or bodily control यानि की गती संतुला निया शारिरेक नियंतर के महतुपूर्ण नुकसान के बिना एक athlete की दिशा तीजी से बदलने की छमता को किस रूप में जाना जाता है and it is known as agility इसे चपलता की रूप में जाना जाता है now the next equation the part of the heart that pumps blood to the rest of the body is the यानि की हिदय का वह बाग जो शेश शरीर में रक्त पंप करता है वह कौन सा है option number D left ventricle में ही दोस्तों शुद्रक्त पाया जाता है जो की heart का वह पार्ट होता है वह chamber होता है जो की सबसे बड़ा chamber होता है और यहां पे शुद्रक्त होता है और यही से आयोल्टा के द्वारा या arteries के द्वारा शुद्रक्त को body के सभी parts में यानि की शरीर के सभी भागों में पहुचाया जाता है हरदय से बांकी सभी भागों तक ले जाया जाता है यानि की first Asian Games आपको पता है कि 1951 में न्यू देली इंडिया में इनको जो है होस्ट किया गया था भारत की द्वारा ही होस्ट किया गया था तो किस डेट से किस डेट को यह हेल्ड हुए थे यह आपको बताना है और यह तरह दो करेक्ट आंसर फोर उफ्र मार्च टू 11 अश्ट मार्च नाइन थे इंटीन हंडिया फिप्टी वन इस करेक्ट आंसर चार मार्च से ग्यारा मार्च उन्निस सो इंक्यामन को इंका आयोजन किया था तो इसा कब से शुरू किया था यानि कि प्राचिन ओलम्पिक गेम्स की शुरुवात कब से की गई थी और कब तक इनका आयोजन किया जाता रहा है और इसके बाद इन्हें बंद कर दिया गया था यह भी पूछा गया है एक्चली यहां पे कि कब से कब तक प्राचिन ओलम्पिक खेलो के शुरुवात कब से हुई और किस शताबदी तक इन्हें मनाया जाता रहा हर चार साल के बाद तो करेक्ट आंसर क्या है देखें ऑप्शन नंबर सी यानि की 776 बीसी से ले के 392 एडी तक ही इनका आयोजन किया जाता रहा है तो अगर आप से पूछा जाए कि प्राचीन उलंपिक गेम्स को कब रोक दिया गया था तो 392 एडी में और पुना इनके शुरुवात कब की गई तो इनके श से लिए और जो कि आज का लास्ट क्वेशन है वारे इस सीरीज का और एके समें क्या पूछ रहा है कि इंटर कारफल और जॉइंट आप धर इग्सेंपल ऑप ज्वाइन्पल या जोड किस प्रकार के उदारन है तो बताए करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी ग्लाइंडिं किस प्रकार की एक variation होती है तो क्या है इस question का answer which means speed play is a variation of और दोस्तों इस अच्छे से प्यारे से question का answer आपको हमें comment box में लिख के बताना है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो like जरूर कीजेगा और अपने सबी studies group में share कीजेगा और मिलते हैं आपसे इसी तरह के most important question की series के साथ till then take care, goodbye, have a nice day